नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम एक Portfolio Review करने वाले हैं जिसका टोटल Investment है 83,000 का और करंट वैल्यू चल रही है 97,000, 16.81% का पॉजिटिव गेन है, बहुत ही अच्छी बात है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, पुराना Portfolio नहीं है, नए इन्वेस्टर का Portfolio है। सारा Investment 2021 में हुआ है। सबसे पहला स्टॉक है आईसीआईसीआई बैंक, 10 क्वांटिटी है, 576 के प्राइस पर 5700 रुपए का निवेश किया है, 17% का प्रॉफिट हो रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। ऑफ कोर्स कोविड नाइन्टीन की वजह से बैंकिंग इंडस्ट्री पे बहुत ही बुरा इंपैक्ट पड़ेगा, लेकिन बड़ी बैंकों के लिए ये एक पॉजिटिव बात हो जाएगी, क्योंकि छोटी बैंक जो कि इस कोविड नाइन्टीन को सहन नहीं कर पाएंगे, उनका मार्केट शेयर भी बड़ी बैंकों के पास जा सकता है, क्योंकि इनके पास फंड है, इनकी कैपेसिटी बड़ी है। तो लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आती है, कंटिन्यू करना चाहिए। नेक्स्ट है ICICI prudential life insurance, 15 quantity है, 591 के प्राइस पर 8,800 रुपए का निवेश किया है, 9% का प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। इंश्योरेंस सेक्टर में लॉन्ग टर्म में अच्छी अपॉर्चुनिटीज हमें दिखाई पड़ती है। नेक्स्ट है इन्फोसिस, 8 क्वांटिटी 1323 के प्राइस पर 10,500 रुपए का निवेश किया है, 20% का प्रॉफिट हो रहा है। ऑफकोर्स कंटिन्यू करना चाहिए, दिग्गज कंपनी है, IT sector में बेहतरीन कंपनी है और फिलहाल तो IT sector का टाइम चलता हुआ नजर आता है। नेक्स्ट है बाटा इंडिया, 5 क्वांटिटी 1364 के प्राइस पर 6,800 रुपये का निवेश किया, 17% का प्रॉफिट हो रहा है। इसे भी आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। बाटा इंडिया में फिलहाल एक ही प्रॉब्लम चल रही है, इनका जो प्रोडक्ट रेंज है फोकस कहां पर होता है, एक होता है स्कूल पर और एक होता है ऑफिस पर। फिलहाल दोनों ही बंद है, जिसके कारण डायरेक्ट इंपैक्ट इनके सेल्स पर पड़ता हुआ नजर आता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ जो ये कोविड का समय चल रहा है, जब तक ये सिचुएशन खत्म नहीं हो जाती तब तक बाटा इंडिया में आपको ज़्यादा ग्रोथ देखने के चांसेस कम हो जाते हैं। यहाँ पर एक लंबा कंसोलिडेशन आपको देखने को मिल सकता है 2-3 सालों का, लेकिन ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है लॉन्ग टर्म के लिए। इसे आप एक्यूमुलेट करने के बारे में ऑफकोर्स सोच सकते हैं। नेक्स्ट है एमजीएल 7 क्वांटिटी 1122 के प्राइस पर 7,800 रुपये का निवेश किया है, 2% का प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए ये भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि ये भी जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन वाली कंपनीज है इसमें आपको अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। अभी फिलहाल सब लोग पेट्रोल से शिफ्ट होकर इलेक्ट्रिक पर जाना चाहते हैं, लेकिन ये इतना ईजी नहीं होगा। बीच में जो ब्रिज चाहिए वो होगा हमारा आईजीएल, एमजीएल, ये कंपनीज का फायदा होने वाला है, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज का फायदा होने वाला है, क्योंकि नेचुरल गैस बीच में हमें एक प्लेटफॉर्म बनता हुआ नजर आएगा। डायरेक्टली गाड़ी सब या पेट्रोल से शिफ्ट नहीं हो सकती इलेक्ट्रिक पर, टेक्नोलॉजी आने में टाइम लगेगा। तो बीच में जो बेटर फ्यूल कौन सा है, सीएनजी है, तो वहां पर हमें सब फोकस शिफ्ट होता हुआ नजर आएगा। इनका नेटवर्क भी काफ़ी स्ट्रांग होता हुआ नजर आता है, तो ऑफकोर्स यहाँ पर आप कंटिन्यू कर सकते हैं।
नेक्स्ट है टेक महिंद्रा, सिक्स क्वांटिटी है, वन जीरो टू थ्री के प्राइस पर छः हज़ार रुपये का निवेश किया है, साढ़े दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। ऑफकोर्स लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। हैप्पीएस्ट माइंड टेन क्वांटिटी one zero six three के प्राइस पर दस हज़ार छः सौ रुपये का निवेश किया है, थर्टी वन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन आपने जो प्राइस पर लिया है वो मेरे हिसाब से इतना अच्छा प्राइस नहीं है। यहाँ पर अगर आप निकल भी जाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी बहुत सारी IT companies है। नेक्स्ट है एशियन पेंट्स, चार क्वांटिटी है, टू फाइव जीरो वन के प्राइस पर दस हज़ार रुपये का निवेश किया है, ट्वेंटी थ्री परसेंट का प्रॉफिट है। लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। पेंट सेक्टर में मार्केट लीडर है और सिर्फ पेंट सेक्टर ही नहीं, अभी फिलहाल ये इंटीरियर डिजाइनिंग में भी एंटर होते हुए नजर आते हैं। स्लीक कंपनी को काफ़ी देर से खरीद लिया है तो अच्छी बात है। मॉड्यूलर किचन ये सभी सेगमेंट में भी अच्छा बिजनेस होता हुआ नजर आता है। नेक्स्ट है एम्फोसिस, चार क्वांटिटी 1798 के प्राइस पर सात हज़ार दो सौ रुपये का निवेश किया है, चालीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। बहुत ही अच्छी बात है। जैसे कि मैंने आपको बताया, फिलहाल IT sector का टाइम चल रहा है, उसमें भी लार्ज कैप को छोड़ के जो बाकी मिड कैप स्मॉल कैप हैं वो IT stocks बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन दूसरी बात मैंने आपको ये भी बताया कि आपके Portfolio में ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा IT stocks हो चुके हैं। एक एम्फोसिस हो गया, हैप्पीएस्ट माइंड, टेक महिंद्रा, इन्फोसिस, इतने सारे स्टॉक्स की ज़रूरत नहीं होती है। एक लाख के कैपिटल के हिसाब से अगर आप पर सेक्टर सिर्फ एक स्टॉक सेलेक्ट करते हैं तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेहतर रहेगा। नेक्स्ट है टाटा मोटर्स, थर्टी क्वांटिटी थ्री वन टू के प्राइस पर नौ हज़ार तीन सौ रुपये का निवेश किया है, साढ़े पाँच परसेंट का लॉस हो रहा है। कोई बात नहीं है, ओवरऑल लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा स्टॉक है। लेकिन मेरा पर्सनली मानना है कि जिनका कैपिटल छोटा है, दो तीन लाख का कैपिटल है, तो उन्हें ऑटो स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने से अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ऑटो सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जो कि बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। ऐसा नहीं है कि पूरा सभी, सभी स्टॉक वॉलेटाइल है, पूरा सेक्टर ही वॉलेटाइल है। आप देख लीजिए ऑटो सेक्टर का जो इंडेक्स है उसे भी आप देख सकते हैं, कोई भी ले लीजिए, ऑटो एंसिलरी ले लीजिए या फिर खुद जो कंपनीज गाड़ियां बनाते हैं उसे ले लीजिए, टायर ले लीजिए, कुछ भी हो जाए यहाँ पर आपको वॉलेटिलिटी ज़्यादा नजर आती है, क्योंकि रॉ मटेरियल के प्राइसेस क्या हैं, इंटरनेशनल मार्केट में क्या चल रहा है, कंज्यूमर डिमांड कैसी है, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि इंपैक्ट डालते हैं, जिसके कारण शेयर प्राइस में हमें वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आती है। तो इसे शुरुआत में अवॉइड करते हैं तो कोई प्रॉब्लम मुझे दिखाई नहीं पड़ती है। तो ओवरऑल आपका Portfolio अच्छा है। एज अ बिगिनर आपने कोई जैसा ऐसा वैसा स्टॉक नहीं लिया है, ओवरऑल अच्छी कंपनीज को सिलेक्ट किया है, ये एक अच्छी बात है। लेकिन कुछ चेंजेस किया जा सकते हैं, जैसे कि ऑटो सेक्टर को अवॉइड किया जा सकता है, IT sector में ज़्यादा स्टॉक हो गए हैं उसे आप कम करने के बारे में सोच सकते हैं। एफएमसीजी सेक्टर में भी इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचा जा सकता है, बहुत ही अच्छा सेक्टर है, स्पेशली बिगिनर्स के लिए बहुत ही अच्छा है। केमिकल सेक्टर में भी निवेश करने के बारे में सोचा जा सकता है। तो ये एक बेसिक Portfolio Review था। अगर आप अपना Portfolio हमसे डिटेल में रिव्यू करवाना चाहते हैं, जहां पर हम स्टॉक के वेटेज के बारे में बात करते हैं, सेक्टर वेटेज के बारे में बात करते हैं, large cap, mid cap, small cap के बारे में बात करते हैं, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you, stay happy, happy investing.